अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हमारा क्रिप्टो करेंसी technical analysis का थर्ड लेक्चर है, जिसके अंदर हम fibonacci retracement को स्टडी करेंगे कि ये क्या होती है। ये बेसिकली एक स्ट्रेटजी है, एक टूल है trading view का, जिसके ऊपर हम ट्रेडिंग कर सकते हैं, अपनी ट्रेड्स लॉन्ग की, शॉर्ट की, बाय की, सेल की ईजीली प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि कहाँ से मार्केट लॉन्ग होगी, कहाँ से शॉर्ट होगी। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे। पिछली दो वीडियोस हमारी सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पर थी और इसी तरह साथ ट्रेंड लाइन हमने स्टडी की थी क्या होती है। तो आज हम लोग fibonacci retracement के ऊपर बात करेंगे। अच्छा, fibonacci retracement पर बात करने से पहले मैं आप लोगों को थोड़ा समझा दूं कि fibonacci retracement आखिर ये मतलब क्या है इस लफ्ज़ का, ये क्या चीज़ है। तो फिबोनाची बेसिकली एक मैथमेटिशियन थे इटालियन, उन्होंने कुछ सीक्वेंस प्रोवाइड किए थे जिसको अब मार्केट के अंदर रिट्रेसमेंट के साथ जोड़कर उसको यूज़ किया जाता है। उस सीक्वेंस को जो उन्होंने नंबर्स, जो रेशोज़ उन्होंने प्रोवाइड की थी, तो उसके हम डिटेल स्टडी में नहीं जाते कि रेशोज़ क्या थी। अभी इंशाल्लाह हम अपने चार्ट की तरफ जब मूव करेंगे तो हम देख लेंगे कि fibonacci retracement कैसे ड्रा होती है, कैसे वर्क करती है। तो बस आप ये जान लें कि फिबोनाची जो थे एक मैथमेटिशियन थे इटालियन, उन्होंने ये एक सीक्वेंस प्रोवाइड किया था कुछ रेशोज़ का, जिसके मुताबिक हम जो है अब उसको मार्केट के अंदर यूज़ करते हुए अपनी ट्रेड्स लेते हैं। इसी तरह साथ ही साथ रिट्रेसमेंट का एक लफ्ज़ आप देख रहे होंगे, रिट्रेसमेंट क्या होती है और फिबोनाची ड्रा किस तरह होती है, उसको मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन कर दूं। दो चीज़ें हमारे पास होती हैं मार्केट के अंदर। कभी मार्केट जो है इस तरह अप ट्रेंड में होती है, ठीक है, इस तरह इस तरह करके जा रही होती है अप ट्रेंड की तरफ, और कभी कभार मार्केट आप देखते हैं कि डाउन ट्रेंड में होती है। मैं थोड़ा ड्रा करके दिखा दूँ, सही है। अब कभी मार्केट हमारे पास अप ट्रेंड में है, कभी डाउन ट्रेंड में है, तो fibonacci retracement का आखिर क्या यूज़ है, रिट्रेसमेंट क्या होती है। रिट्रेसमेंट बेसिकली ये होती है कि अगर यहाँ से ये ऊपर गई और दोबारा इस पॉइंट पर आई, दोबारा ऊपर गई तो दोबारा इस पॉइंट पर आई, तो ये हमारा रिट्रेसमेंट पॉइंट है, ठीक है। इसी तरह यहाँ से दोबारा नीचे आई तो ये हमारा रिट्रेसमेंट पॉइंट है। इसी तरह यहाँ से ऊपर गई तो ये हमारा रिट्रेसमेंट पॉइंट है। ये रिट्रेसमेंट पॉइंट अगर हम शॉर्ट की एंट्री ले रहे हैं तो हमारा हम ऊपर से देखेंगे, अगर हम लॉन्ग की ले रहे हैं तो नीचे से देखेंगे, ठीक है। जिस तरह मार्केट कभी भी इस तरह सीधी एकदम से ऊपर आपको पता नहीं जाती, हमेशा अपने थोड़े से लोज बनाती है साथ साथ और फिर इस तरह इस पैटर्न में ऊपर को जाती है। तो ये बेसिकली हमारे पास रिट्रेसमेंट पॉइंट्स होते हैं कि मार्केट अगर यहाँ से आपने सपोज करें मार्केट यहाँ से स्टार्ट हुई, लेकिन आप एंट्री लेना भूल गए या आपने देखा नहीं, आपसे एंट्री नहीं ली गई, मार्केट ऊपर गई थोड़ा सा, दोबारा नीचे आई, अब आप यहाँ पर एंट्री ले सकते थे, ठीक है। इसी तरह दोबारा ऊपर गई, यहाँ पर आई, तो अब आप यहाँ पर एंट्री ले सकते थे। इसी तरह दोबारा ऊपर गई, यहाँ पर आई, तो आप यहाँ पर एंट्री ले सकते थे। और इसी तरह यहाँ पर हम देख लेंगे। तो ये पॉइंट्स आखिर हमें कैसे मिलेंगे कि रिट्रेसमेंट आखिर किस पॉइंट तक हो, किस पॉइंट तक, अब हमें तो नहीं पता ना, यहाँ से ये यहाँ पर आके ऊपर जाएगी, ये यहाँ से पहले इधर तक जाएगी, फिर नीचे आएगी और फिर ऊपर को जाएगी, सही है। तो उसके लिए रिट्रेसमेंट, fibonacci retracement को हम यूज़ करते हैं, उसका टूल यूज़ करते हैं, स्ट्रेटजी यूज़ करते हैं इन पॉइंट्स को निकालने के लिए, आखिर के ये जो रिट्रेसमेंट पॉइंट्स हैं ये हम किस तरह ढूंढेंगे। इसी तरह डाउन ट्रेंड के अंदर देखें कि कभी भी मार्केट एकदम से नीचे नहीं जाती है, हमेशा इस तरह का पैटर्न बनाती है। तो ये हमारे जो है रिट्रेसमेंट पॉइंट्स होते हैं जहाँ पर हम अपनी शॉर्ट की एंट्री ले सकते हैं। लॉन्ग की अगर एंट्री हमने लेनी हो स्कैल्पिंग के लिए तो हम ये वाले नीचे वाले जो रिट्रेसमेंट पॉइंट्स हैं इनको ढूंढ सकते हैं। तो ये सब चीज़ें बेसिकली fibonacci retracement के अंदर हम लोग फाइंड करते हैं। तो अब चलते हैं अपने चार्ट की तरफ और देखते हैं कि चार्ट के ऊपर इसको किस तरह ड्रा किया जाता है और किस तरह इसका यूज़ जो है किया जाता है ट्रेडिंग करते हुए। ये देखें, मैंने साइबर USDT का चार्ट अभी ओपन किया हुआ है, 1 आवर का टाइम फ्रेम है, साइबर USDT spot का पेयर है बाइनेंस का, ठीक है। ये हमारे पास इस तरह का चार्ट आप देखते हैं नज़र आ रहा होता है आपको। और जिस तरह हम अभी अपने टूल्स को स्टडी कर रहे हैं तो टूल्स के अंदर हमने अभी तक जो है, मैं आपको एक बार दिखा दूं कि हमने ट्रेंड लाइन स्टडी कर ली है, ठीक है। उसके बाद हमने horizontal line, horizontal ray study कर ली है। बाकी तकरीबन इनसे मिलते जुलते हैं, उनके बारे में भी हम बात करेंगे साथ साथ जब हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो अभी हम चलते हैं यहाँ पर अपनी सेकंड ऑप्शन में। तो इसमें देखें सबसे पहला फिबोनाची का पूरा कॉलम है जिसके अंदर आपको फिबोनाची चैनल मिल जाते हैं, जोन्स मिल जाते हैं, फिब सर्कल्स मिल जाते हैं। इसी तरह पहला ऑप्शन है fib retracement. अब fib retracement को अगर मैं लेता हूँ उससे पहले मैं आपको एक चीज़ समझा दूँ कि fib retracement अगर आप सपोज करें कि आपने बाय की एंट्री लेनी है तो आपको कैसे पता चलेगा चार्ट को देखते हुए कि मेरी बाय की एंट्री कहाँ से बनती है, मैं किस जगह तक DCA कर सकता हूँ, किस जगह तक मल्टीपल एंट्रीज ले सकता हूँ। इसी तरह शॉर्ट की आपने एंट्री लेनी है तो आपको ये देखना पड़ेगा कि किस जगह तक जो है रेजिस्टेंस बन रही है, किस जगह पर सपोर्ट बन रही है। अगर मैंने DCA करना हो तो रेजिस्टेंस कहाँ पर मिलेगी, रिट्रेस कहाँ से होगा, तो ये सारे पॉइंट्स हम देखते हैं। अब सबसे पहले एक चीज़ है, कुछ स्टूडेंट्स अक्सर ये पूछते हैं कि fibonacci retracement, ये देखें मैंने अपने हाथ में ले ली है, मेरे माउस के साथ जुड़ चुकी है। तो कुछ पूछते हैं स्टूडेंट्स कि हम इसको ऊपर से लेकर नीचे की तरफ आएंगे या हम इसको नीचे से लेकर ऊपर की तरफ जाएंगे। तो देखें मार्केट जब मैं आपको एक चीज़ समझा दूं कि मार्केट जब अपने इस तरह लोअर ट्रेंड में हो, ठीक है, या अपर ट्रेंड, सपोज करें आपने बाय की ट्रेड लेनी है तो बाय की ट्रेड में आप क्या करेंगे, अगर आपने बाय करनी है कोई चीज़ तो उसकी आप सपोर्ट्स देखने के लिए किस तरह चेक करेंगे फिब को। आप इसका जो ऊपर पॉइंट है अपना जो हाई बनाया हुआ है उसने उस पर क्लिक करेंगे और नीचे की तरफ लेकर आएंगे जो हमारा लोअर पॉइंट होगा, ठीक है। एक चीज़ ये समझ लें आप कि जब हमने बाय की एंट्रीज लेनी है तो अपनी स्पोर्ट्स को इस तरह ड्रा करना है ताकि हम स्पोर्ट्स चेक कर सकें कि कौन सी स्पोर्ट्स बन रही हैं, कौन सी रेशो स्पोर्ट की आ रही हैं। इसी तरह अगर हमने शॉर्ट की एंट्री लेनी है तो हम जो नीचे वाला पॉइंट होगा सबसे, यानी कि जो लोअर लगा होगा सबसे ज़्यादा, उस पर क्लिक करेंगे एक बार, और दूसरा हम उस पर क्लिक करेंगे जो सबसे हाई लगा होगा उस रेंज के अंदर। तो ये देखिए मैंने इस पर क्लिक कर दिया, तो देखिए मेरे पास ये रेजिस्टेंस लेवल्स आ गए हैं और ये मुझे नीचे दिखा रहा है कि मेरा ये टारगेट हो सकता है, ये हो सकता है, और इसी तरह मजीद नीचे जाता जा रहा है ये। इसी तरह लॉन्ग की एंट्री में देखें कि ये ऊपर को जाता जा रहा है। तो अब हम समझ लेते हैं कि हमने इसको ड्रा किस तरह करना है। एक चीज़ आपको समझ आ गई कि जब हमने अपनी स्पोर्ट्स देखनी होती हैं कि हम बाय कहाँ से करें, हमने बाय एंट्री कब लेनी है, तो हम ऊपर से नीचे की तरफ ड्रा करते हैं, और जब हमने रेजिस्टेंस चेक करनी हो तो नीचे से ऊपर की तरफ ड्रा करते हैं। खास तौर पे जब हमने सेल ट्रेड लेनी है, शॉर्ट की ट्रेड लेनी है, तो हम इस तरह देखते हैं इसे। अब देखें जिस तरह मैंने आपको ट्रेंड का समझाया था, तो पहले हम ट्रेंड देखते हैं कि ट्रेंड क्या चल रहा है।
अब ये देखें, ये एक हमारे पास ट्रेंड चल रहा है, थोड़ा सा डाउनवर्ड का ट्रेंड है, ठीक है। इस तरह ऊपर को, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर थोड़ा सा नीचे आई, फिर ऊपर गई और फिर ये नीचे आई। तो अब सपोज करें कि आप यहाँ पर सेल अपनी एंट्री लेना चाह रहे हैं, आपने यहाँ पर इसको जब इसने इसको इस चीज़ को इस जोन को ब्रेक किया, नीचे आया, तो आप यहाँ पर एंट्री लेना भूल गए, आपको नहीं याद रहा या आपने ये चार्ट ही नहीं देखा। अब आप चाह रहे हैं कि मैं दोबारा से जब ये रिट्रेसमेंट पॉइंट पर आए तो मैं इसको एंट्री लेकर शॉर्ट कर सकूँ, तो उसका क्या तरीका होगा कि हम अपना fib retracement लेंगे। अब देखिए मैंने आपको बताया था कि जब हमने शॉर्ट की ट्रेड लेनी हो तो हम नीचे से ऊपर की तरफ ड्रा करते हैं। अब ये देखें ये इतनी रेंज है मेरे पास, आपने कभी भी ऐसे नहीं करना। मैं एक और चीज़ आपको समझा दूँ, कुछ स्टूडेंट्स क्या करते हैं, कुछ लोग क्या करते हैं, कुछ ट्रेडर्स क्या गलती करते हैं कि वो जितना चार्ट नज़र आ रहा होता है ना उसका हाई और लो ले लेते हैं। जिस तरह वो fib retracement ड्रा करेंगे, यहाँ से लेके ये सपोज करें इतना मेरे पास चार्ट नज़र आ रहा है और इसका हाई सबसे ज़्यादा मुझे ये नज़र आ रहा है कि इस पॉइंट तक, इस वीक तक जो है हाई लगा हुआ है, तो मैं एक यहाँ पर लगाऊंगा और दूसरा लो मेरा ये देखें ये वाला लो है सबसे ज़्यादा जो नीचे आया हुआ है, तो उसको मैं कवर करता हूँ। तो ये देखें इस तरह ड्रा कर लेते हैं। ये तरीका भी ठीक है, लेकिन इसका बेस्ट तरीका ये है कि जितने जोन के अंदर आप देख रहे हैं, जितने जोन के अंदर आपकी एंट्री बनती है, आप उसके अंदर ही उसको चेक करें। अब ये देखें मेरा सिर्फ जो अभी मेन एरिया है वो ये है कि इसने यहाँ से ब्रेकआउट किया था, ब्रेक डाउन किया और उसके बाद ये इस चैनल में आ गया डाउन ट्रेंड के। तो मैं क्या करूँगा कि अब कोशिश करूँगा कि मेरा जो टॉप है वो भी इधर से ही लूँ और अपना जो मेरा लो है वो भी मैं इसी जगह से फाइंड करूँ। तो मैं fib retracement पकड़ता हूँ। अब जिस तरह मैंने आप लोगों को कहा कि आपने सेल की अगर एंट्री लेनी है, शॉर्ट की एंट्रीज लेनी है, तो आप क्या करेंगे कि पहले देखेंगे कि सबसे लो कौन सा पॉइंट है। अब ये देखें ये वाला लो पॉइंट है, तो मैं इसको पहले साइड पे ले जाता हूँ और ड्रा मैं इधर ही करूँगा अपने लो पर, ताकि ये चीज़ें भी हमारी कवर हो जाएँ कैंडल्स। तो मैंने एक पॉइंट यहाँ पर क्लिक किया और दूसरा पॉइंट मैं अपने जो हाई होगा मेरा उस पर क्लिक करूँगा। ये देखें ये मेरा हाई था, मैंने इस पर क्लिक कर दिया। अब ये देखें कुछ हमारे पास रेशोज़ आ गई हैं, ठीक है। मैं अगर इसको थोड़ा सा फोकस कर लूँ तो ये देखें साइड पे आप देख रहे होंगे 0, ठीक है, उसके बाद 0.2, 0.38, 0.5, 0.618, ये बेसिकली परसेंटेज होती हैं, ठीक है, रेशो की। 0.786, इसी तरह 1, और ये आप जाते जाएँ तो नीचे आपको ये देखें 1.6 और इसी तरह 2.6 और आगे ये प्राइस आ रही है, किस प्राइस पर ये बन रही है। जिस तरह ये देखें मैं इस पर आता हूँ तो ये तकरीबन 4.36 पे है, तो मैं अगर इस पर अपना माउस भी लेके आऊँगा तो ये देखें यहाँ पर भी 4.36 ये हमें नज़र आ रहा है, ठीक है। तो ये हमें दो चीज़ें यहाँ से पता चलती हैं। अब हमने एंट्री किस तरह लेनी है, ये देखें यहाँ से मार्केट सपोज करें यहाँ पर मार्केट ने अपना टॉप बनाया, यहाँ से नीचे आई, तो ये हमारे पास अब सपोर्ट्स का काम कर रही है कि कहाँ से इसको दोबारा से बाउंस बैक मिल सकता है, रिट्रेस हो सकती है। अच्छा, आपने एक चीज़ का हमेशा ख्याल रखना है कि ऐसे नहीं करना कि कैंडल बन रही हो और आप एंट्री ले लें। आपने हमेशा कैंडल की क्लोजिंग का वेट करना है कि अगर तो इसको रिट्रेस करके इसको टेस्ट करके दोबारा से मार्केट ऊपर जा रही है तब आपने एंट्री लेनी है, ठीक है। अगर आप लॉन्ग की ले रहे हैं, शॉर्ट की लेनी है, क्योंकि इस हमारे पास डाउन ट्रेंड है तो इसके अंदर हम शॉर्ट की एंट्रीज फाइंड करेंगे कि डाउन ट्रेंड के अंदर हम शॉर्ट की एंट्रीज किस तरह ढूंढ सकते हैं, कहाँ से हमारी एंट्री बनेगी और मार्केट कहाँ तक जाएगी। अभी देखें शॉर्ट ट्रेंड है, अभी देखें इसने यहाँ पर टॉप बनाया, यहाँ पर आया, यहाँ से ये दोबारा ऊपर गया, ठीक है। अब यहाँ पर ऊपर आया तो आप यहाँ पर एंट्री दोबारा से ले सकते थे।
आपने एक एंट्री यहाँ पर ले लेनी थी, ठीक है, और यहाँ पर भी आप एंट्री दूसरी ले सकते थे डीसीए करने के लिए, और इससे थोड़ा सा ऊपर आपका स्टॉप लॉस होगा। वो भी मैं अभी आपको तरीकाकार बता देता हूँ कि हम स्टॉप लॉस और टेक प्रॉफिट किस तरह सेट करते हैं। अभी आप सिर्फ ये समझें कि यहाँ पर ये देखें इसने टॉप बनाया, अब ये इस पॉइंट तक आई अपने, लेकिन इसने क्या किया कि इस वाली कैंडल ने, रेड वाली कैंडल पर अगर आप फोकस करें तो इसने इस वाली जो सपोर्ट थी इसको ब्रेक कर दिया। ब्रेक करने का मतलब है कि दोबारा अब नेक्स्ट वाली जो सपोर्ट है इसको रीटेस्ट करेगा। तो जिस तरह इसने ब्रेक किया तो नेक्स्ट कैंडल ने इसको यहाँ पर रीटेस्ट किया। अब दोबारा से ये ऊपर आया इस रेजिस्टेंस तक, अब आप यहाँ पर इसको शॉर्ट कर सकते हैं। ये देखें यहाँ पर आया तो यहाँ से आप अपना शॉर्ट ओपन कर सकते थे और आपका स्टॉप लॉस इससे ऊपर रहता, तो आपका क्या तरीकाकार होना था। अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ अपनी शॉर्ट पोजीशन में, यहाँ से सपोज करें मैं ओपन करता, अगर अपनी यहाँ से मैंने ओपन की तो ये देखें हमारे पास, इसका थोड़ा सा कलर मैं आपको चेंज करके दिखा दूँ, इसका ग्रीन, ठीक है, और ये हम इसको थोड़ा अपना सेट कर लें। ये आपका स्टॉप लॉस होना था, इससे थोड़ा सा ऊपर जिस तरह ही अगर क्लोजिंग होती मार्केट की इसके ऊपर तो ये हमारा स्टॉप लॉस होता, ठीक है। और हमारा टारगेट पॉइंट देखें, आप मल्टीपल टारगेट पॉइंट सेट कर सकते हैं, अपनी ट्रेड को पार्ट्स के अंदर क्लोज कर सकते हैं कि इसने यहाँ पर इसने इसको टेस्ट किया और दोबारा से इस रेजिस्टेंस तक आया। अब इस रेजिस्टेंस पर आने का मतलब है कि ये दोबारा से डाउन ट्रेंड में है तो मार्केट यहाँ से दोबारा नीचे जाएगी। अब यहाँ से ये देखें इस पॉइंट तक आई, इस पॉइंट को भी इसने ब्रेक कर दिया, इस कैंडल पर दोबारा नीचे आई, अब इसको इसने रीटेस्ट करके ऊपर गया, तो आप यहाँ पर भी अपनी जो एंट्री थी उसको क्लोज करके प्रॉफिट बुक कर सकते थे, ठीक है। स्कैल्पर्स के लिए बेसिकली ये ज़्यादा अच्छा है, यूज़ होता है कि वो यहाँ पर देखें उन्होंने क्लोज कर दिया, अब दोबारा से आपने वेट करना है कि अगर इधर आता है तो आप एंट्री ले लेंगे, ठीक है। लेकिन क्या हुआ कि यहाँ पर जब कैंडल हमारी आई, एक मिनट के लिए मैं इसको हटा देता हूँ अपने पोजीशन को। अब ये देखें यहाँ पर आई तो स्कैल्पर्स ने यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक कर लिया और दोबारा वो वेट करेंगे इस एंट्री का, इस कैंडल का अपना इस रेजिस्टेंस लाइन का कि यहाँ पर दोबारा आ जाए तो वो अपनी दोबारा से शॉर्ट ट्रेड को ओपन करें। तो देखें यहाँ से मार्केट दोबारा ऊपर आई, लेकिन क्या हुआ कि मार्केट ऊपर आई लेकिन यहाँ पर ब्रेकआउट हो गया। ब्रेकआउट हुआ तो मार्केट देखें ऊपर को चली गई मजीद। अब आपने दोबारा वेट करना है कि अगर ब्रेकआउट हो गया तो अब आपने यहाँ पर एंट्री लेनी है इस लाइन पर, इस रेजिस्टेंस लाइन पर। यहाँ पर देखें ये नीचे आया, यहाँ से दोबारा इसने इसको टेस्ट किया और दोबारा ऊपर गया। अब यहाँ पर आपने शॉर्ट एंट्री ली होती, स्टॉप लॉस आपका यहाँ पर होता, तो ये दोबारा देखें किस तरह इसको ब्रेक कर गया, इसको भी ब्रेक कर दिया इसने यहाँ पर, और इसी तरह यहाँ ब्रेक करता करता ये वन वाले पॉइंट तक हमारे आ गया, सही है। और उसके बाद देखें यहाँ पर इसने दोबारा से रीटेस्ट किया और ऊपर गया। अब आपकी एंट्रीज क्या बननी थी कि जिस पॉइंट से भी हमें रिवर्सल मिल रहा है। अब यहाँ से देखें यहाँ पर हमें एक रिवर्सल मिला, ग्रीन कैंडल बनी, उसके बाद रेड कैंडल बनी, और जो रेड कैंडल बनी उसने यहाँ से सपोर्ट को ब्रेक कर दिया, तो यहाँ से दोबारा से मार्केट नीचे आ गई, ठीक है। दोबारा ऊपर गई, यहाँ से इसने रेड कैंडल बनाई और यहाँ से देखें अगली कैंडल सारी नीचे की बन रही है, ठीक है। एक तरीका तो होता है ये। और आपने छोटे छोटे प्रॉफिट्स बुक करने हैं तो आप क्या करेंगे, साथ साथ अपने जो रेशोज़ हैं उनको अपनी पोजीशंस को यहाँ पर लगाते जाएँ और चेक करते जाएँ कि कितनी आपकी, जिस तरह अगर आपने यहाँ से शॉर्ट की एंट्री ली होती यहाँ पर आपने शॉर्ट की एंट्री ली होती तो आपका स्टॉप लॉस अगेन जो सबसे हाई था वो रहता और आपका जो टारगेट पॉइंट है वो देखें। अब यहाँ पर भी अगर आप सेट करते हैं तो किस तरह आपने लेना था कि जब आपने देखना था कि कैंडल अगर तो इसको रीटेस्ट करके दोबारा ऊपर जा रही है तो आपने अपना प्रॉफिट उस जगह पर बुक कर लेना था। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि कैंडल इसको बार बार ब्रेक कर रही है, यानी कि इस स्पॉट को भी ब्रेक किया, नीचे आ गई, अब आपने अगली कैंडल का इंतजार करना था कि वो ऊपर की बन रही है या नीचे की, तो अगली कैंडल दोबारा देखें ब्रेक करके नीचे की बनी, अब ब्रेक करके नीचे की बन गई तो आपको अब आइडिया हो जाएगा कि अगला पॉइंट ये वाला है जिसको टेस्ट हो कर सकती है। तो इसको टेस्ट किया, नीचे आ गई, ठीक है, और इसको फिर टेस्ट किया और दोबारा यहाँ से रिवर्सल हुआ। तो आप पार्ट्स के अंदर भी अपनी सेलिंग कर सकते हैं। और दूसरा तरीका आप ये यूज़ कर सकते हैं कि मैक्सिमम प्रॉफिट बुक करते जाएं साथ साथ और अपने स्टॉप लॉस को ब्रेक इवन पर लें जब आपकी मार्केट आपके बनाए हुए चार्ट की तरह मूव करने लग जाए। सही हो गया। सपोज करेंगे अब यहाँ पर देखें आपकी मार्केट है, तो अब देखें यहाँ पर हमारी ये कैंडल हमारी रनिंग में 1 आवर का चार्ट है, कैंडल हमारी यहाँ पर चल रही है, अभी 1 आवर की 19 मिनट्स रह गए। अगर ये यहाँ पर क्लोज होती है और नेक्स्ट कैंडल यहाँ से ग्रीन की बनती है तो हमें आइडिया होगा कि अब दोबारा ये इस पॉइंट को या इस पॉइंट को टेस्ट करेगी। तो हम वेट करेंगे कि अब हमारी एंट्री कहाँ पर होगी, हम अपनी एंट्री पॉइंट यहाँ पर लगाएंगे और यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है, और हमारा स्टॉप लॉस इससे ऊपर हो सकता है। जिस तरह मैं आपको ड्रा करके भी दिखा देता हूँ, ये हमने दो अपनी एंट्रीज ले ली यहाँ पर और ये हमारा स्टॉप लॉस होगा और टारगेट पॉइंट हम इस पॉइंट तक भी ले सकते हैं और यहाँ तक भी हम इसको बुक कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अभी देखें मार्केट हमारी डाउन ट्रेंड में है तो यहाँ पर इसको टेस्ट करेगी। अगर इसने इसको भी ब्रेक कर दिया, लेकिन अगर आप सपोज करें कि नेक्स्ट 1 our की कैंडल इससे नीचे बनती है, रेड की बनती है और इससे नीचे बनती है, तो दोबारा हम क्या कहेंगे कि हमारी मार्केट यहाँ से नीचे भी जा सकती है, क्योंकि इसने ऑलरेडी यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल बनाई हुई है और उसके बाद रेड कैंडल बना रहा है। तो अब हमारे पास अब सिचुएशन क्या है कि अगर ये कैंडल यहाँ पर क्लोज करता है और नेक्स्ट कैंडल भी इससे नीचे क्लोज होती है तो हम यहाँ से एंट्री ले लेंगे और वो हमारी मार्केट इस तरह जाएगी। लेकिन अगर इसको यहाँ से नेक्स्ट कैंडल ब्रेक कर जाती है तो हम वेट करेंगे इस पॉइंट का कि यहाँ से एंट्री लें, यहाँ से एंट्री लेंगे और दोबारा से मार्केट आप देखिएगा कि यहाँ से इन पॉइंट्स तक आएगी आहिस्ता आहिस्ता। तो ये तरीकाकार होता है डाउन ट्रेंड के अंदर ट्रेड को फाइंड करने का। अगर अप ट्रेंड के अंदर मार्केट चल रही हो तो हम किस तरह जो है उसको बिहेव करते हैं, किस तरह हम उसके साथ अपनी फिब को चेक करते हैं, अपनी स्पोर्ट्स चेक करते हैं और कैसे एंट्री लेते हैं। जिस तरह अगर मैं इस चार्ट में ही पीछे आता हूँ तो ये देखें, ये हमारे पास एक थोड़ा सा अप ट्रेंड बन रहा है यहाँ पर भी। तो ये क्या तरीकाकार है उसका हम देख लेते हैं ड्रा करने का। अब देखें ये हमारे पास एक जोन है, सपोज करें यहाँ पर मार्केट I ऊपर चली गई, अब यहाँ पर आपको कहीं नज़र आ रही है, या यहाँ पर आपको यहाँ पर सपोज करें आपको नज़र आ रही है, या यहाँ पर आपको नज़र आई है, कहीं भी आप देख लें, कोई भी आपका जो, जिस तरह मैंने अभी आपको यहाँ पर तो लाइव करके दिखा दिया कि लाइव हम ट्रेड किस तरह लेते हैं। ये मैंने थोड़ा सा बैक डाटा लिया है हमारा कि बैक के अंदर किस तरह मूवमेंट रही है। तो यहाँ पर अगर मैं अपनी फिब रिट्रेस करूँगा, यहाँ पर ड्रा करूँगा तो कैसे करूँगा, ये देखें अगर मैंने यहाँ पर अब लेनी है और मैं अब यहाँ पर बाय की एंट्री लेना चाह रहा हूँ। अच्छा एक चीज़ आपको मैं और बता दूँ, अगर मैं यहाँ पर पीछे चलता हूँ और ये देखें यहाँ पर भी एक डाउन ट्रेंड था, और सपोज करेंगे आपने यहाँ पर फिब अपनी लगाई हुई थी, फिब हमारी किस तरह लगेगी, नीचे वाले पॉइंट को लेंगे हम, ठीक है, और ऊपर वाले पॉइंट को हम इस तरह ड्रा कर लेंगे, सही है। तो थोड़ा सा मैं मज़ीद आगे ले जाता हूँ। अब ये देखें अब क्या हुआ कि एक का आपको कंफर्मेशन क्या मिलती है इसमें कि आपकी रेजिस्टेंस किस जगह पर है, कहाँ पर आपने एंट्री ली है। कि देखें आपने यहाँ पर मिस कर दी, नीचे आ गई। अब दोबारा आप इस पॉइंट का या इस पॉइंट का वेट करेंगे। जैसे इस पॉइंट पर आई आपने एंट्री ली, मार्केट देखे किस तरह एकदम से नीचे गिरी, आपने प्रॉफिट बुक कर लिया, मार्केट दोबारा ऊपर गई, यहाँ पर आपने अगेन एंट्री ली और देखें आपका स्टॉप लॉस यहाँ पर था लेकिन यहाँ पर तक मार्केट गई, लेकिन दोबारा से नीचे गिर गई। उसके बाद यहाँ पर आई, आपने दोबारा एंट्री ली, सेकंड एंट्री आपने यहाँ पर लगा दी, स्टॉप लॉस यहाँ पर लगा दी, लेकिन यहाँ से दोबारा मार्केट गिरी और ये देखें एंड तक यहाँ तक आ गई। दूसरी चीज़ आप ये देखें यहाँ पर कि जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया कि ट्रेंड लाइन का यहाँ पर किरदार अदा कर रही होती है ये वाली लाइन, कि आपको साथ साथ ट्रेंड भी पता चलता रहे कि ट्रेंड किस टाइम चेंज हो रहा है। अब यहाँ पर देखें यहाँ पर मार्केट आई नीचे आ गई, यहाँ पर आई नीचे आ गई, तो आपको यहाँ तक आइडिया हो जाएगा कि अब मार्केट डाउन ट्रेंड में जाने वाली है। यहाँ पर आई देखें अब इसको इसने ट्रेंड लाइन को भी टेस्ट किया, मार्केट थोड़ी ऊपर गई, लेकिन क्या है कि क्लोज नीचे ही हुई ट्रेंड लाइन से और दोबारा नीचे गिर गई। उसके बाद इसने इसको टेस्ट किया, दोबारा से नीचे गिर गई, इधर टेस्ट किया, दोबारा से नीचे गिर गई, टेस्ट किया, दोबारा से नीचे आई। इस ग्रीन कैंडल पे देखें ये ट्रेंड लाइन हमारी ब्रेक हो गई है। इस वाले ग्रीन कैंडल पर जिस पर मेरा कर्जर है, ये हमारी एक ट्रेंड लाइन बन रही थी जिससे मार्केट नीचे ही चल रही थी, लेकिन इस ग्रीन कैंडल ने क्या किया, इसको ब्रेक कर दिया। अब ब्रेक कर दिया तो अब आप जो है, अब आप ये नहीं करेंगे कि यहाँ पर आ गई यहाँ पर आ गई तो आप शॉर्ट एंट्री लेंगे। उसकी वजह क्या है, क्योंकि ट्रेंड अब चेंज हो चुका है। अब आपने नेक्स्ट ट्रेंड का वेट करना है और चेक करना है कि नेक्स्ट ट्रेंड के अंदर आप किस तरह एंट्री लेंगे। यहाँ से ब्रेकआउट हुआ है तो मतलब कि ट्रेंड जो है मार्केट का वो चेंज हो चुका है, तो यहाँ से आप लॉन्ग एंट्री भी ले सकते हैं एक तरीके की। अब देखें हम यहाँ पर इधर से लेके इधर तक हम शॉर्ट एंट्रीज फाइंड कर रहे थे, लेकिन अब आपने क्या करना है कि अब आपने ये नहीं करना कि मार्केट ने इसको ब्रेक किया, यहाँ पर आई, यहाँ पर आई और आपने यहाँ से शॉर्ट की एंट्री ले ली और आपने वेट करने लग गए कि अब मार्केट दोबारा नीचे आएगी। अब दोबारा नीचे नहीं आएगी क्योंकि अब यहाँ पर ट्रेंड भी ब्रेक हो चुका है और अब ये मतलब है कि जो डाउन ट्रेंड था वो ख़त्म हो चुका है और अब हो सकता है कि अब अप ट्रेंड बने एक, ठीक है। और उसके बाद देखें मार्केट किस तरह ऊपर की तरफ गई है, मतलब कि एक ट्रेंड चेंज हो गया। तो fibonacci retracement आपने इस तरह भी यूज़ करनी है कि अगर ट्रेंड चेंज हो रहा है तो तब आपने फिर ट्रेंड के मुताबिक ट्रेड लेनी है, फिब के मुताबिक आपने ये नहीं देखना कि यहाँ रेजिस्टेंस है तो मैं शॉर्ट की ट्रेड ले लेता हूँ। अब देखें हम एक यहाँ पर देखें, यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ था और उसके बाद किस तरह मार्केट एक थोड़े से अप ट्रेंड में गई। अब अप ट्रेंड के अंदर हम किस तरह ड्रा करते हैं फिब अपनी, जिस तरह शॉर्ट की एंट्री के लिए हम यहाँ से लेके ऊपर की तरफ टॉप ड्रा करते थे, यानी कि लो से टॉप को ड्रा करते थे। इसी तरह सपोर्ट के लिए हम क्या करेंगे, टॉप से लो फाइंड करेंगे। तो ये देखें ये हमारा टॉप है, ठीक है। ये भी आपका हो सकता था जब आपने सपोज करें आप यहाँ पर इस कैंडल पर थी, आप इसको ड्रा करके चेक कर लें, ठीक है। मैं जब इसको देख रहा हूँ तो मैं इसको देख रहा हूँ, या मैं इसको देख रहा हूँ तो मैंने इस पर ड्रा कर ली। जो भी आपके पास शो हो रहा हो रियल डाटा के अंदर आप उसको यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसको ड्रा किया और मेरे पास जो लो था वो ये था, ठीक है। मैं इसको ड्रा कर लेता हूँ।
अब देखें यहाँ पर ट्रेंड चेंज हुआ, ठीक है। अब आपने देखा कि यहाँ पर ट्रेंड चेंज हो गया इस जगह पर, लेकिन आपको किस तरह पता चलेगा कि आपने एंट्री अब बाय की एंट्री किस तरह लेनी है, तो आपने साथ ही एंट्री उसके नहीं ले लेनी है, आपने दोबारा ही फिब को यूज़ करना है और अपनी बाय एंट्री का वेट करना है कि अब दोबारा जब इस पॉइंट पर आएगी तो आपकी एंट्री बनेगी, ठीक है। यहाँ पर आई मार्केट दोबारा से ऊपर गई, अभी देखें ट्रेंड लाइन अब जो है ट्रेंड लाइन तक जा रही है लेकिन दोबारा नीचे आ रही है, ट्रेंड लाइन तक जा रही है दोबारा नीचे आ रही है, ट्रेंड लाइन अप ट्रेंड की है तो वो उसको उस तरह टेस्ट कर रही है। आपने यहाँ पर एंट्री ली, स्टॉप लॉस इससे नीचे रखा। यहाँ पर आप कहीं भी इस रेंज के अंदर एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ देखें विक हमारी यहाँ लगी थी और कैंडल यहाँ थी, तो हमारी एक स्पॉट ये बन रही है कि ये, तो हम यहाँ भी एंट्री ले सकते हैं अपनी, और यहाँ इससे नीचे हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। अब आपने देखें ट्रेंड चेंज हो गया, अब आपने बाय की एंट्री फाइंड करनी थी तो आप इस पॉइंट का वेट करेंगे, इस पॉइंट का आपने वेट किया, जिस तरह इस लेवल के अंदर आई आपने अपनी एंट्री ले ली। जिस तरह ही एंट्री ली तो ये देखें यहाँ तक पंप हुई, ठीक है। अब आपको पता चल गया कि ये इस पॉइंट तक आ चुकी है और यहाँ से आपने अपना प्रॉफिट बुक कर लेना है। दोबारा आपने इस पॉइंट का वेट करना है। यहाँ पर देखें यहाँ तक आई, लेकिन आपने क्योंकि एंट्री इस पॉइंट पे लगाई हुई थी, कहीं आपकी एंट्री फिल नहीं हुई और मार्केट यहाँ से अप चली गई। अब आपने यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आपने अग्रेसिव ट्रेडिंग नहीं करनी, ऐसे नहीं करना कि यहाँ पर आई और एक ग्रीन कैंडल बनी और आपने कहा नहीं ट्रेंड चेंज हो रहा है मैं अब यहाँ पर एंट्री ले लेता हूँ। तो अक्सर क्या होता है, अभी तो देखें ये ऊपर चली गई, लेकिन अक्सर क्या होता है कि एक ग्रीन कैंडल बन गई, क्योंकि ये देखें इस रेजिस्टेंस से ग्रीन लाइन हमारी नीचे है, तो कभी कभार क्या होता है कि एक ग्रीन कैंडल बनती है और दोबारा से मार्केट नीचे आ जाती है। तो जो आपने एंट्री लगाई हुई है आपने उस एंट्री का वेट करना होता है। अब ये देखें यहाँ से ऊपर गई लेकिन दोबारा आपकी एंट्री प्राइस तक यहाँ पर मार्केट आ गई है। अब आपका यहाँ पर एंट्री जो है आपने लगाई हुई थी, अगर मैं यहाँ से पोजीशन अब देखें हमारी लॉन्ग की पोजीशन बनेगी, इस जगह पर आपने एंट्री लगाई हुई थी, आपकी ये एंट्री हिट हो गई, ठीक है, इस रेंज के अंदर, और आपका स्टॉप लॉस जो था वो इससे नीचे रहेगा थोड़ा सा, और आपका टारगेट पॉइंट चेक करें किस तरह ये हिट करती जा रही है कि इसने यहाँ पर आपकी एंट्री फिल की। इसको अब आप देखें इस ग्रीन कैंडल के अंदर आप देखें कि आपने यहाँ पर प्रॉफिट बुक नहीं करना अपना। उसकी वजह क्या है, क्योंकि जो क्लोजिंग हो रही है वो इस कैंडल इस रेजिस्टेंस से ऊपर हो रही है। जब रेजिस्टेंस से ऊपर क्लोजिंग हो रही है तो आपको पता है कि अब इस रेजिस्टेंस को इसने तोड़ दिया है। अब नेक्स्ट रेजिस्टेंस हमारे पास ये वाली है 0.38 वाली, इस लेवल तक आई, उसके बाद उसने इसको भी ब्रेक कर दिया। अब ये देखें यहाँ पर इसने टेस्ट किया, अगर अगली कैंडल ये यहाँ से रेड की बनाता थोड़ी सी तो हमने यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक कर लेना था, तो दोबारा से इस पॉइंट का और इस पॉइंट का वेट करना था, ठीक है। लेकिन अभी क्या हुआ कि इसने ब्रेक कर दिया, दोबारा ऊपर चली गई और ये ऊपर गई गई इधर इस पॉइंट तक आ गई, तो आप यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर कहीं भी प्रॉफिट अपना बुक कर सकते हैं, क्योंकि हमारी जो कैंडल क्लोज हो रही है वो ये देखें इस रेजिस्टेंस से नीचे क्लोज हो रही है। अब यहाँ पर अगर क्लोज भी होती है, अगर आपने क्लोजिंग पर भी अपनी एंट्री क्लोज की होती तो यहाँ पर मैं आपको दिखाऊँ एक चीज़ कि आपने कितना प्रॉफिट बुक कर लिया। अगर यहाँ से आपने एंट्री ली और इसकी क्लोजिंग तक आपने क्लोज किया तो ये देखें 6.2% का एटलीस्ट यहाँ पर आपने प्रॉफिट बुक कर लिया। मतलब कि अगर 10x की लेवरेज भी आपने ली होती, $100 का आपने अमाउंट इन्वेस्ट किया होता तो $62 आपके यहाँ पर इतनी सी ट्रेड के अंदर बन जाने थे। 1 आवर का चार्ट है, मैंने कोई बड़ा चार्ट नहीं भाई आपको लेके नहीं सिखा रहा हूँ। यहाँ से देखें इसने इससे इस रेजिस्टेंस से नीचे क्लोज किया, रेड कैंडल्स बनी नीचे आई, तो अब यहाँ देखें आपकी एंट्री बन सकती थी एक, दूसरी यहाँ बन सकती थी, और दोबारा से यहाँ से देखें पंप हुई मार्केट। इसी तरह हम इसको अब मजीद आगे लेके चलते हैं।
अब जिस तरह जिस तरह हमारी बनती जाएगी, अब यहाँ पर हम इसको आगे बढ़ाते जाएंगे। अभी देखें हमारे पास टॉप यही है तो हम इसको यहीं पर सेट रखेंगे अपना, ठीक है। टॉप हमारा यही था और इसको भी अभी मैं हटा देता हूँ। ये देखें यहाँ से दोबारा नीचे आई, इस कैंडल पर आई। अगर यहाँ से ग्रीन बनती तो आपने दोबारा एंट्री ले लेनी थी, लेकिन इसने ब्रेक किया, नीचे आ गई। यहाँ पर देखें ग्रीन कैंडल बनी तो यहाँ पर आप एंट्री ले सकते थे, स्टॉप लॉस आपका इससे नीचे रहना था। आप दोबारा देखें कि आपको आपने यहाँ पर एंट्री ली इसकी क्लोजिंग पर और स्टॉप लॉस आपका यहाँ पर था, और यहाँ से देखें मार्केट दोबारा से किस तरह मूव हुई, पंप होते होते होते, और ये अच्छी खासी यानी कि ये देखें 12% तक पंप हुई है। तो मतलब कि आप यहाँ पर इस पॉइंट तक, इस पॉइंट तक कहीं भी आप प्रॉफिट जो है अपना बुक कर सकते थे। तो ये तरीकाकार होता है फिब को ड्रा करने का, इसके अंदर ट्रेंड्स को चेक करने का कि ट्रेंड किस टाइम चेंज हो रहा है, ठीक है। अब आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है कि एक तो ट्रेंड का आपने ख्याल रखना है, दूसरा आपने देखना है कि जब आपकी एंट्री अगर मिस हो गई है, जिस तरह यहाँ पर हमारी एंट्री मिस हुई थी, तो आपने वेट करना है अपनी एंट्री पॉइंट पर आने का। इस तरह नहीं करना कि अगर यहाँ से एक ग्रीन कैंडल बन गई, दो बन गई तो आप एंट्री ले लें। जो आपने एंट्री सेट की होगी, जिस स्पॉट पर आपने सेट की होगी, उसका वेट करना है कि वहाँ पर मार्केट आ जाए और आपको एंट्री मिल जाए। उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक हमारे लेक्चर्स की आपको समझ आ रही होगी, कोर्स की समझ आ रही होगी। और अगर अभी तक आपको समझ आ रही है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलें, Crypto Arena के चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसी तरह अगर आप क्रिप्टो से रिलेटेड न्यूज़ लेना चाहते हैं, कंटेंट लेना चाहते हैं, फ्री सिग्नल्स लेना चाहते हैं, तो हमारे टेलीग्राम पर हमें ज्वाइन करें। ओके, इंशाल्लाह आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।